हेलो दोस्तों, ये है यामाहा की एम टी फिफ्टीन जो इंटरनेशनल मार्केट में पहले से अवेलेबल है और काफ़ी जल्दी इंडिया में भी लॉन्च होने वाली है। और दोस्तों प्राइस क्या होगा और कब तक ये बाइक देखने को मिलेगा, ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों वैसे तो एम टी सीरीज़ की काफ़ी सारी बाइक्स इंटरनेशनल मार्केट में अवेलेबल है, पर इंडिया में एम टी सीरीज़ की एक ही बाइक देखने को मिलती है जो कि यामाहा की एम टी फिफ्टीन है। और 125 सीसी सेगमेंट में काफ़ी स्पोर्टी लुक और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन देखने को मिलता है और काफ़ी लोग हैं इस बाइक की लुक्स और डिज़ाइन को काफ़ी पसंद करते हैं। लेकिन ये बाइक थोड़ी सी ओवर प्राइस लगती है, जिसकी वजह से लोग इस बाइक को ले नहीं पा रहे हैं। और यही रीज़न है एम टी सीरीज़ के सेल्स कुछ महीने से इतनी अच्छी नहीं नहीं है। लेकिन जो एम टी सीरीज़ के फैंस हैं जो इसकी ओवर प्राइस के वजह से नहीं ले पा रहे हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, क्योंकि अब yamaha mt 125 को इंडिया में लॉन्च करने वाली है। इस बाइक के लुक्स और डिज़ाइन एकदम सिमिलर एम टी फिफ्टीन के जैसा रहने वाला है। परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ी सी कम कम मिलेगी, क्योंकि एम टी वन ट्वेंटी फाइव में वन ट्वेंटी फाइव सी सी का single cylinder four stroke liquid cooled F I B S six engine मिलने वाली है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 14.7 एच पी की और टॉर्क जनरेट करता है 11.5 न्यूटन मीटर का। और इस बाइक में आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। बाकी सारी फीचर्स इसमें सेम देखने को मिलेगा, जैसे कि सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिलेगी, LED DRLs, LED tail lights और जो बॉडी ग्राफिक्स है वो भी सेम एम टी फिफ्टीन के जैसा मिलने वाला है। दोस्तों टायर सेक्शन की बात करें तो फ्रंट में आपको 100 बाई एट्टी सेवनटीन इंच का ट्यूबलेस टायर और रियर में आपको 140 बाई सेवेंटी का 17 इंच ट्यूबलेस टायर मिलता है और काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग देखने को मिलेगी। फ्रंट में आपको 260 mm का डिस्क ब्रेक और रियर में आपको 230 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा। और बात करें इसकी मीटर कंसोल को लेकर तो ये भी आपको सेम देखने को मिलेगा, यानी कि फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलेगा, जिसमें आप जिसमें आपको ट्रिप मीटर, ओडोमीटर, ट्रैकोमीटर और स्पीडोमीटर जैसे फीचर्स देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर्स नहीं मिलेगा। और दोस्तों ये बाइक जब इंडिया में लॉन्च होगी तो इसमें एक छोटी सी कमी देखने को मिलेगा और वो है ABS. इसमें आप इसमें आपको ABS देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों कंपनी इसमें अगर ABS दे देता है तो इसका प्राइस बढ़ने का चांसेस रहेगा, तब जाकर ये बाइक वैल्यू फॉर मनी नहीं रहेगा।
और इसकी सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉक देखने को मिलेगा और इसके रियर में आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा कंफर्टेबल रहने वाली है। और ज़्यादा ज़्यादातर 125 सीसी सेगमेंट की बाइकों में यही सस्पेंशन देखने को मिलता है। और वही बात करें बाइक की प्राइस को लेकर तो yamaha mt 125 का एक शोरूम प्राइस 1,25,000 से स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थे सारी अपडेट्स yamaha mt 125 को लेकर। आई होप वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो like comment share and channel को सब्सक्राइब कर दे। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।